दोस्तों दोडी मौन का एक बहुत ही डड़ाबना एपिसोड जो की आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ यहाँ एपिसोड वाकई में बहुत ड़ाबना है क्यूं ड़ाबना है आपको अभी पता चल जाएगा कुछी समय में दोस्तों डोडी मॉन के इस एपिसोट का नाम है दे डेविल कार्ड इसमें क्या होता है आपको बताते है तो दोस्तों यहाँ पे नोबीता को पैसो की जरूरत रहती है और नोबीता को तीन सुरुपे चाहिए होता है नोबिता हेल्प के लिए डोडी मॉन के पास आता है लेकिन रूम में डोडी मॉन नहीं होता है जब नोबिता रूम की चानपिन करता है कि उसे डोडी मॉन को को गैजट मिल जाए तो नोबिता को एक मैप मिलता है मैप जैसा कुछ मिलता है जैसे नोबिता उस मैप को ओपेन करता है अचानक से नोबिता के सामने एक डेविल आ जाता है और डेविल नोबिता को एक डेविल कार्ड देता है दोस्तों डेविल नोबिता को वो डेविल कार्ड देता है और कहता है कि इससे तुम हर टाइम तीन सो तीन सो रुपे करके नि लेकिन तुम्हारी हाइट जो है एक सेंटिमीटर छोटी हो जाएगे। नोबिता डड़ जाता है, नोबिता डड़ते में खहता है कि मुझे नहीं चाहिए, अगर मैं यह इस्तमाल करूँगा, तो मेरी हाइट बहुत छोटी हो जाएगे। डेविल खहता है तुम टेंसन मतलो एक सेंटिमीटर बहुत ही ज्यादा कम है इतना कम कि तुम्हें मालूम पड़े गाई नहीं कि तुम्हारी हाइट छोटी हो गई है इसी बात को सुनकर नोबिता बहुत ज्यादा खुश हो जाता है और डेविल से वो डेविल काड ले लेता है दोस्तों नोबिता ये डेविल करने लेता है और यूस करने लगता है अब नोबिता क्या करता है सोचता है कि नोबिता की जो बंदी है सीजुका नोबिता अब उसे इंप्रेस करना चाहता है तो नोबिता सीजुका से कहता है कि सीजुका तुम्हें ये चाहिए था न मैं तुम्हें दिला दूंगा बस तुम बताओ इसका प्राइस कितना है जब नोबिता पैसे निकाल रहा होता है तब ही अचानक से नोबिता के सामने जियान और सुनियों आ जाते हैं और जियान और सुनियों मिलके नोबिता के सामने एक एक डिमांड रखते हैं कि उनने क्या क्य चाहिए जहां पर जियान नोबिता से कहता है कि नोबिता मुझे स्केट बोर्ड चाहिए उसी प्रकाट सुन्यों भी नोबिता के सामने अपनी डिमांड रखता है नोबिता पहले तो उन्हें मना कर देता है लेकिन जैसे ही जियान अपना गुसेल चेहरा नोबिता को दिखाता है नोबिता जो है जियान और सिउनियों की डिमांड पूरी कर देता है लेकिन नोबिता थोड़ा ड़ा बाढ़ाता है कि नोबिता ने आज कुछ जादे ही पैसे खर्च कर दिये थे अब दोस्तों दिखाया जाता है कि वापस से जियान नोबिता के पास आता है और अपने स्केट बोट को लेकर कहता है कि वह इससे परिसानी में फस गया है अब उसे और पैसे चाहिए और सुन्यों भी आता है और कहता है कि उसके फुटबॉल से वास टुड़ गया है उसे भी पैसे चाहिए नोबिता जो है अपने घर जाता है और पैसे खटे करने लगता है जब नोबिता पैसे खटे कर रहा होता है तो नोबिता की पापा जो है नोबिता को देख लेते हैं उस काट से पैसे निकालते हुए नोबिता के बापा को लगता है कि ये काट जो है उसे डोड़े मौन ने दिया है नोबिता पैसे इखटे कड़के जयान और सुन्यों को देने चला जाता है और जब वो घर आता है तो वो पैसे के आवा सुन रहा है कि काट से पैसे निकाले जा रहे है नोबिता ये सोच कि गबड़ा जाता है और जल्दी से वो अपने ममी पापा के डूम की तरफ भागता है नोबिता देखता है कि उसके पापा जो है उसके काट से पैसे निकाल रहे है वो काफी ज़्यादा पैसे निकाल चुके होते है इतने ज़्यादा पैसे निकाल चुके होते है कि पूरी रकम जो अब तक में निकाली जा चुकी थी उस कार्ट से अगर मैं आपको वो रकम बताऊं तो वो रकम थी पूरी चार लाग नोबिता अब हिम्मत हार जाता है और ड अब तुम्हारी हाइट जो है 130 cm छोटी हो जाएगे नोबिता ये सोच के बहुत जादा रोने लगता है कि उसकी हाइट जो है अब 130 cm छोटी हो जाएगे डोडी मॉन खहता है नोबिता तुम्हारी हाइट इतनी छोटी हो जाएगी कि तुम लोगों को दिखाई नहीं दोगे लेकिन फिर भी डोडी मौन जो है नोबिता की मदद करने के सोचता है डोडी मौन डेविल को बुलाता है और डेविल से कहता है कि हम तुम्हारा जो चार लाक रुपए है वो कैसे भी करके हम तुम्हें लोटा देंगे बस तुम हाइट को छोटी मत करना नोबिता के यह सोचकर डेविल बहुत गुस्सा होता है और वहां से यह सुनकर डेविल बहुत गुस्सा होता है और वहां से गायब हो जाता है क्योंकि डेविल को हर हाल में नोबिता की हाइट छोटी करनी थे अब दोस्तो वो समय आखिर कर आ ही जाता है जब नोबिता की हाइट छोटी होने वाली होती है और नोबिता की हाइट जो है छोटी हो जाती है लेकिन यह क्या नोबिता की हाइट छोटी होते होते वापस से नॉर्मल हो जाती है अब यह normal कैसे होती है अगर आपको समझ में आ गया तो comment box में लिखिए और अगर आपको समझ में नहीं आया कि नोबिता की height छोटी कैसे होके normal हो जाती है तो मैं बतायता हूँ डोडी मॉन के पास एक gadget है big light करके डोडी मॉन अपने दिमाग का इस्तमाल करता है जैसे ही नोबिता का height छोटी होड़ी होती है डोडी मॉन जो है big light का इस्तमाल कर लेता है और नोबिता वापस से अपने normal size में हो जाता है लेकिन जैसे ही devil यह देखता है वह अपना माथा पकरके रोने लगता है क्योंकि devil को पता ही नहीं था कि डोडी मॉन जो है इतना genius है लेकिन तब ही नोबिता और ज़्यादा खुस हो जाता है और कहाता है कि अब तो मैं इस card का भरपुर इस्तमाल करूंगा क्योंकि अब नोबिता को पता था वो चैए जितने पैसे खर्च कर ले जितना चोटा हो जाए डोडी मॉन जो हे अपने big light से जोबिता को सही कर ही देगा अब दोस्तो अगर माल लीजिए डोडी मॉन के पास अगर big light होता ही नहीं तो फिर नोबिता का क्या होता क्या नोविता वापस बड़ा हो पाता नहीं दोस्तों नोविता बड़ा नहीं हो पाता नोविता इतना छोटा हो जाता कि कोई भी उसे चाके ढूंड नहीं पाता तो इसी लिए दोस्तों यह जो एपीसोड है जो कि मैंने अभी आपको explain किया The Devils Cut इस एपीसोड को मतलब डोडे मौन के जितने साड़े भी एपीसोड आये ना उनी एपीसोड में से इस एपीसोड को काफी जाता डड़ाबना एपीसोड माना जाता है डड़ाबना इससे माना जाता है क्योंकि नोबिता के पास अगर बिग लाइट नहीं होता या फिर डोडे एकस्प्लेेशन पसंद आई होगी अगर आपको हमारी या एकस्प्लेशन पसंद आई allora hate ुरॐ चयनल को को सब्सक्राइब कर सकते हैं साथ ही आप वमें बता सकते हैं कि अब आपको अगला कौन नियोंट चांई डोड़ी महां का अगर आप चाहते हो कि मैं आपको कोई और कार्टून जो है explain करके समझाओं तो आप मुझे उस कार्टून का नाम कमेंट कर सकते हो और साथ ही आप मुझे वो episode का नाम भी comment कर सकते हो ताकि मैं आपको वो explain करके सुना सकूँ दोस्तों अगर देखा जाए तो ये एपीसोड को आप थोड़ा मतलब सस्पेंस वाला एपीसोड बता सकते हो या फिर कह सकते हो या फिर आप जो है इस एपीसोड को थोड़ा होरर एपीसोड कह सकते हो एंड तो दोस्तों वीडियो थोड़ी लंबी हो गई ठीक है तो ज्याना लंबा इस वीडियो को नहीं खीचते हैं and again आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे अगर आपने अभी तक हमारे इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ सेर नहीं किया है तो दोस्तों इस वीडियो को सेर कर दे और एक लास्ट रिक्वेस्ट है आपसे कि वीडियो को लाइक तो करिए दे ठीक है ताकि आपको ऐसा एपीसोड मिलते रहे और लाइक के साथ साथ ने एक छोटा सा रिक्वेस्ट आपसे और मैं करना चाहूंगा कि दोस्तों क्रिप्या करके ना इस वीडियो पे ना एक अच्छी से कमेंट कर दे अगर आप कमेंट करोगे ना तो उससे मैं और ज़्यादा मोटिवेट होँगा कि हाँ मैं कोई अच्छा मतलब और अच्छा से आपको एक्स्प्लेन कर सकूँ डोडी मौन के एपीसोड के बाड़े में तो यहाँ था डोडी मौन का एपीसोड और इस एपीसोड का नाम है देविल काड अकर आप यूटूब में सर्च करोगे इस एपीसोड को लेके तो आपको काफी सारी वीडियो मिल जाएगी हाला कि यह जो मैंने बनाया था वीडियो यह बस एक सिंपल सा एक्स्प्लेनेश जाएगा चले मिलते हैं हम अगले वीडियो में